Hello students, IPS education hub Ranoli की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। लास्ट वीडियो तक हमने अपनी Exercise 6.1 के क्वेश्चन नंबर 20 तक हल कर लिए हैं। अब है अपना क्वेश्चन नंबर 21। तो देखो क्वेश्चन नंबर 21 क्या है। क्वेश्चन नंबर 21 है, यदि x बराबर 30 डिग्री हो तो सिद्ध कीजिए। X का मान कितना दिया हुआ है, 30 डिग्री। आपको सिद्ध करना है ये कि साइन तीन एक्स बराबर क्या होता है, तीन साइन एक्स माइनस चार साइन क्यूब एक्स। तो देखो इसका सॉल्यूशन, इसका सॉल्यूशन कर लेंगे। सबसे पहले एल एच एस भाग कितना है, साइन तीन एक्स। अब एक्स के स्थान पर हमें कितना रखना है, 30 डिग्री। तो एक्स बराबर 30 डिग्री रखने पर, तो रखो एक्स के स्थान पर 30, तो साइन तीन गुणा तीस, तीन गुणा तीस, तीन को तीस से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, साइन नब्बे। सारणी से देख लो साइन नब्बे का मान कितना आ रहा है, एक। साइन नब्बे का मान कितना आ रहा है, एक। ये तो आ गया आपका एल एच एस का मान। अब लेंगे हम R H S. R H S बराबर क्या है, तीन साइन एक्स माइनस चार साइन क्यूब एक्स, तीन साइन एक्स माइनस चार साइन क्यूब एक्स। इसमें भी हमें क्या रखना है, एक्स बराबर कितना रखना है, 30 डिग्री। तो एक्स बराबर 30 डिग्री रखने पर एक्स के स्थान पर रख दो 30, तो तीन साइन 30 डिग्री माइनस चार साइन क्यूब 30 डिग्री। साइन 30 का मान कितना होता है, ये रहा साइन 30 का मान एक बट्टा दो, तो तीन गुणा एक बट्टा दो माइनस चार गुणा एक बट्टा दो का क्यूब। तो तीन को एक से गुणा करेंगे तो तीन बट्टा दो माइनस चार गुणा एक का क्यूब एक, दो का क्यूब करो, दो का क्यूब करेंगे तो दो गुणा दो गुणा दो, तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, चार से काट देते हैं, चार दूनी आठ, तो क्या आ रहा है तीन बट्टा दो माइनस एक बट्टा दो। एलसीएम कितना जाएगा दो, तो तीन माइनस एक बराबर दो बट्टा दो बराबर कितना आ जाएगा एक, दो बट्टा दो बराबर कितना आ जाएगा एक। तो एल एच एस भाग का भी मान एक आ रहा है, आर एच एस भाग का भी मान एक आ रहा है, तो अतः है एल एच एस बराबर है आर एच एस, अतः एल एच एस बराबर है आर एच एस। ये था अपना क्वेश्चन नंबर 21 का फर्स्ट क्वेश्चन। अब देखो क्वेश्चन नंबर 21 का सेकंड क्वेश्चन। तो देखो इसका अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है इसका? इसका क्वेश्चन नंबर सेकंड है टेन टू एक्स बराबर टेन टू एक्स बराबर two tan x upon two tan x upon one minus tan square x, two tan x upon one minus tan square x. सबसे पहले इसी प्रकार से इसमें भी एल एच एस भाग लेंगे तो क्या है टेन टू एक्स और एक्स बराबर क्या रखना है तीस डिग्री रखने पर, एक्स बराबर कितना रखेंगे तीस डिग्री, एक्स के स्थान पर कितना रखेंगे तीस, तो रख दो टेन दो गुणा तीस तो टेन साठ डिग्री, टेन साठ का मान देखो कितना आ रहा है रूट तीन, टेन साठ का मान कितना आ रहा है रूट तीन। ये था आपका L H S. R H S भाग देखो क्या है, आर एच एस बराबर two tan x upon one minus tan square x. इसमें भी क्या करना है आपको तो एक्स बराबर तीस डिग्री रखने पर, एक्स बराबर तीस डिग्री रखने पर एक्स के स्थान पर रख दो तीस, तो दो गुणा टू टेन तीस डिग्री बट्टा वन माइनस टेन स्क्वायर तीस डिग्री। तो मान रख दो टेन तीस का मान कितना रहा है एक बट्टा रूट तीन, तो दो गुणा एक बट्टा रूट तीन बट्टा one minus one upon root three का स्क्वायर, वन अपॉन रूट थ्री का स्क्वायर। तो देखो ऊपर तो क्या रहा है दो बट्टा रूट तीन, नीचे नीचे देखो एक माइनस एक बट्टा रूट तीन का स्क्वायर कितना जाएगा एक बट्टा तीन, कितना जाएगा एक बट्टा तीन। अब देखो नीचे वाले में एलसीएम ले लेते हैं, तो ऊपर तो है दो बट्टा रूट तीन, नीचे एलसीएम आ जाएगा तीन, तो तीन इसके नीचे एक लगा लेते हैं, एक का भाग दो तीन में तो कितना आएगा तीन, तीन को एक से गुणा करेंगे तीन माइनस एक बराबर दो बट्टा रूट तीन बट्टा दो बट्टा तीन। ये भाग ऊपर जाएगा तो उल्टा हो जाएगा, क्या हो जाएगा तीन बट्टा दो, तो दो बट्टा रूट तीन, दो बट्टा रूट तीन गुणा ये ऊपर जाएगा तो तीन बट्टा दो, दो से दो को काट सकते हैं। हमने पहले भी लिखा था कि तीन को क्या लिख सकते हैं हम, तीन बराबर क्या लिख सकते हैं रूट तीन गुणा रूट तीन, तो इसके स्थान पर क्या लिख सकते हैं रूट तीन गुणा रूट तीन, तो रूट तीन गुणा रूट तीन बट्टा रूट तीन, इससे ये कट जाएगा तो क्या आ जाएगा रूट तीन, क्या आ जाएगा रूट तीन। तो एल एच एस में भी रूट तीन आ रहा है, आर एच एस में भी क्या आ रहा है रूट तीन आ रहा है। तो अतः यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, एल एच एस बराबर है किसके, आर एच एस के। अतः एल एच एस बराबर है किसके? आर एच एस के। ये था अपना क्वेश्चन नंबर दो। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर तीन पर इसके पर। तो देखो क्वेश्चन नंबर तीन क्या है। क्वेश्चन नंबर तीन। इसका है तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है साइन एक्स बराबर root one minus cos two x बट्टा दो, one minus cos two x बट्टा दो। ये क्वेश्चन है कि साइन एक्स बराबर क्या आ रहा है? Root one minus cos two x बट्टा दो। तो देखो L H S sine x, x बराबर तीस डिग्री रख दो, तो एक्स के स्थान पर तीस डिग्री रखेंगे तो कितना आएगा? साइन तीस डिग्री, और साइन तीस का मान कितना होता है? एक बट्टा दो। साइन तीस का मान कितना होता है? एक बट्टा दो। आर एच एस कर रहा हूँ यहाँ पर मैं, root one minus cos two x बट्टा टू, एक्स बराबर तीस डिग्री रखने पर एक्स के स्थान पर कितना रख देते हैं? तीस डिग्री। तो रख दो एक्स के स्थान पर तीस डिग्री, तो रूट वन माइनस कोस दो गुणा तीस बट्टा दो, तो रूट वन माइनस कोस साठ बट्टा दो, तो रूट वन माइनस कोस साठ का मान कितना होता है? कोस साठ का मान एक बट्टा दो बट्टा दो। तो देखो इसमें ले लेते हैं एलसीएम, तो कितना आएगा? दो। दो को एक से गुणा करेंगे तो दो माइनस एक बट्टा दो, तो दो माइनस एक तो एक बट्टा दो बट्टा दो। इसके नीचे भी हम एक लगा लेते हैं, ये ऊपर जाएगा तो दो बट्टा एक है तो ऊपर जाएगा तो एक बट्टा दो हो जाएगा, तो रूट एक बट्टा दो गुणा एक बट्टा दो, वर्गमूल लेंगे तो बाहर क्या आ जाएगा? एक बट्टा दो। क्या आ जाएगा बाहर? एक बट्टा दो। यहाँ पर एक बार दोबारा देख लो, यहाँ से इसके नीचे एक लगा लिया मैंने दो के नीचे, तो एक बट्टा दो बट्टा दो बट्टा एक है, ये दो बट्टा एक ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा? एक बट्टा दो, एक बट्टा दो गुणा एक बट्टा दो, एक जोड़ा बन रहा है, वर्गमूल लेंगे तो एक जोड़ा बाहर, एक एक बट्टा दो बाहर आ जाएगा। तो अतः है एल एच एस बराबर है किसके? आर एच एस के। अतः एल एच एस बराबर है किसके? आर एच एस के। इसका क्वेश्चन नंबर चार है, वो आपको करने के लिए दे रहा हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर चार क्या है इसका? कोस थ्री एक्स बराबर four cos cube x minus three cos x. ये क्वेश्चन आपको करना है, ये इसका क्वेश्चन नंबर चार है। ये क्वेश्चन किसको करना है? आपको करना है।
ये था अपना क्वेश्चन नंबर 21, जिसमें चार पार्ट थे। चारों पार्ट मैंने, तीन पार्ट मैंने करवा दिए, चौथा पार्ट आपके लिए छोड़ दिया है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। तो देखो क्वेश्चन नंबर 22 क्या है। क्वेश्चन नंबर 22 है, यदि ए बराबर 60 डिग्री और बी बराबर 30 डिग्री, यदि ए बराबर 60 डिग्री और बी बराबर 30 डिग्री हो तो सिद्ध कीजिए, हो तो सिद्ध कीजिए। क्या सिद्ध करना आपको? Cot A minus B, cot A minus B बराबर cot A cot B plus one, cot A cot B plus one बट्टा cot B minus cot A. ये क्वेश्चन आपका कोट ए माइनस बी बराबर cot A cot B plus one बट्टा cot B minus cot A. तो देखो इसका एल एच एस, इसका सॉल्यूशन करेंगे हम। तो सबसे पहले लेंगे हम इसका एल एच एस भाग, कोट ए माइनस बी। चूँकि ए बराबर तो कितना है 60 डिग्री और बी बराबर कितना रखना है 30 डिग्री। ए के स्थान पर 60 डिग्री रखना है, बी के स्थान पर 30 डिग्री रखना है, तो रख दो। तो कोट 60 माइनस 30, 60 में से 30 घटाओ तो कितना आएगा कोट 30। कोट 30 का मान कितना दिया हुआ है इसमें रूट तीन, तो कितना आ जाएगा रूट तीन। यह आ गया आपका एल एच एस भाग। अब हम करेंगे आर एच एस भाग। आर एच एस भाग में यहाँ पर कर देता हूँ R H S, cot A cot B plus one बट्टा cot B minus cot A. अब आपको ए बराबर तो 60 डिग्री और बी बराबर 30 डिग्री रखना है। ए बराबर 60 डिग्री और बी बराबर 30 डिग्री, तो रख दो कोट 60 कोट 30 प्लस वन बट्टा कोट 30 माइनस कोट 60। तो रखो मान, कोट 60 का मान कितना दिया हुआ है, कोट 60 का मान ये रहा एक बटा रूट तीन, गुणा कोट तीस, कोट तीस का मान है रूट तीन प्लस एक बट्टा कोट तीस का मान रूट तीन माइनस कोट साठ का मान एक बट्टा रूट तीन। यहाँ से तो ये कट जाएगा रूट तीन से रूट तीन, तो क्या बचेगा ऊपर तो एक प्लस एक बट्टा नीचे, नीचे इनमें ले लेते हैं हम रूट तीन एलसीएम, तो रूट तीन को रूट तीन से गुणा करेंगे तो तीन माइनस एक, तीन माइनस एक, एक रे एक दो बट्टा तीन में से एक उठाएंगे दो बट्टा रूट तीन, दो बट्टा रूट तीन ऊपर जाएगा तो रूट तीन बट्टा दो जाएगा, तो दो गुणा रूट तीन बट्टा दो, दो से दो को काट देंगे तो कितना आएगा रूट तीन, कितना आएगा रूट तीन। एल एच एस भाग भी रूट तीन आ रहा है, आर एच एस भाग भी रूट तीन आ रहा है, तो अतः एल एच एस बराबर है किसके, आर एच एस के। अतः एल एच एस बराबर है किसके, आर एच एस के। ये था अपना क्वेश्चन नंबर बाईस और ये थी अपनी एक्सरसाइज छः पॉइंट एक। कौन सी एक्सरसाइज थी, छः पॉइंट एक। अब हम चलते हैं इसकी विविध प्रश्नमाला पर। तो देखो इसकी विविध प्रश्नमाला क्या है। विविध प्रश्नमाला में मैं आपको दे रहा हूँ क्वेश्चन करने के लिए पहले ही, क्योंकि उस टाइप के क्वेश्चन मैंने करवा दिए पहले इस एक्सरसाइज में। तो विविध, विविध प्रश्नावली कौन सी, छः। क्वेश्चन नंबर एक क्या है, क्वेश्चन नंबर एक है टेन स्क्वायर साठ डिग्री का मान ज्ञात कीजिए। टेन स्क्वायर साठ डिग्री का मान, ये क्वेश्चन आपको करना है और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में आप बता देना। क्वेश्चन नंबर दो क्या है, दो साइन स्क्वायर साठ कोस साठ, दो साइन स्क्वायर साठ कोस साठ का मान ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी आप लोगों को करना है। क्वेश्चन नंबर तीन है कोसेक थीटा बराबर दो बट्टा रूट तीन हो तो थीटा का मान ज्ञात कीजिए, थीटा का मान ज्ञात कीजिए।
कोसेक थीटा बराबर दो बटा रूट तीन हो तो किसका मान ज्ञात करना है, थीटा। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा बता देता हूँ मैं आपको, करना आपको ये इस तरफ कोसेक में है तो ये मान भी आपको कोसेक में देखना है, कोसेक में कितने डिग्री का मान दो बटा रूट तीन होता है। तो देख लो कोसेक में कितने का होता है, साठ। तो इसके स्थान पर क्या लिख सकते हैं, कोसेक साठ डिग्री। कोसेक से कोसेक कट जाएगा तो थीटा का मान आ जाएगा। आपको पूरा करना है इस प्रकार से। यह था अपना क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार क्या है, कोस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री का मान ज्ञात कीजिए। सारणी आपके सामने है, डायरेक्ट आप बता सकते हो। क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच है, यदि थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री, यदि थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री हो तो one minus cos two theta बटा साइन टू थीटा का मान ज्ञात कीजिए। थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री हो तो one minus cos two theta बटा साइन टू थीटा का मान ज्ञात कीजिए। यह भी आपको ही करना है। थीटा के स्थान पर आपको इसी में पैंतालीस लिखना है और बाद में कैलकुलेशन करके इसका आंसर निकालना है। क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः है कि कोस साठ डिग्री बराबर टू कोस स्क्वायर सिद्ध कीजिए। अच्छा, क्वेश्चन नंबर छः है कि सिद्ध कीजिए, सिद्ध कीजिए कोस साठ डिग्री बराबर दो कोस स्क्वायर तीस डिग्री माइनस वन, दो कोस स्क्वायर तीस डिग्री माइनस वन। यह है आपका क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः आपको मैं करवा रहा हूँ, तो देखो इसका सॉल्यूशन। पहले हम एल एच एस भाग करेंगे, बाद में आर एच एस भाग करेंगे, दोनों भाग क्या आने चाहिए, बराबर आने चाहिए। तो एल एच एस भाग तो क्या है, कोस साठ डिग्री, कोस साठ का मान देख लो सारणी में कितना है, एक बट्टा दो। ये तो इसका एल एच एस भाग हो गया। इसका आर एच एस भाग कर रहा हूँ यहाँ पर, दो कोस स्क्वायर तीस डिग्री माइनस वन, तो दो गुणा कोस तीस, कोस तीस का मान है रूट तीन बटा दो, तो रूट तीन बटा दो का स्क्वायर माइनस वन, तो दो गुणा रूट तीन का स्क्वायर तीन बटा चार माइनस वन, काट देते हैं दो, तो तीन बटा दो माइनस वन। एलसीएम ले लेते हैं यहाँ पर, तो कितना आएगा एलसीएम दो, तो तीन माइनस दो बराबर कितना आ जाएगा एक बटा दो, बराबर कितना आ जाएगा एक बटा दो। तो एल एच एस का मान भी एक बटा दो आ रहा है, आर एच एस का मान भी एक बटा दो आ रहा है, तो अतः है, सॉरी यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, अतः है एल एच एस बराबर है किसके, आर एच एस के। अतः है एल एच एस बराबर है किसके, आर एच एस के। यह था अपना क्वेश्चन नंबर छः। कौन सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर छः। अब आपने विविध प्रश्नमाला छः के क्वेश्चन नंबर छः तक हल कर लिए, जिसमें से आपको जो करने के लिए क्वेश्चन दिए गए हैं वो क्वेश्चन आपको करने हैं, प्रत्येक के आंसर निकालने हैं। जो भी आंसर आते हैं आप व्हाट्सएप ग्रुप या कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है।